एक, दो, तीन, चार। चार नहीं बल्कि आठ। ये नंबर एक ऐसा नंबर है जिसके अंदर एक यौन उत्पीड़न का केस करीब आठ सेकंड के अंदर निपटा दिया गया। ये मामला है इलाहाबाद का, जहाँ पर एक महिला जज के साथ यौन उत्पीड़न जैसी वारदात को अंजाम दिया गया। नमस्ते, मेरा नाम है पूनम शुक्ला और मेरे साथ हैं अश्विनी। आज Crime Tak के जरिए हम इन्हीं महिला जज के बारे में बात करने वाले हैं, जिन्होंने हाल ही में जिला जज पर यौन उत्पीड़न करने का सनसनीखेज आरोप लगाया है और इंसाफ ना मिलने पर इच्छा मृत्यु की इच्छा जताई है। इन्होंने हाल ही में सुप्रीम कोर्ट को एक चिट्ठी लिखी है। ये चिट्ठी भी सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल हो रही है। इन महिला जज का नाम तो हम आपको नहीं बता सकते हैं, लेकिन इस चिट्ठी में उन्होंने क्या कुछ लिखा है वो हम आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। इस चिट्ठी के जरिए इस महिला जज ने जिला जज पर कुछ सनसनीखेज आरोप लगाए हैं, जिसके बारे में आपको अश्विनी बताएँगी।
दरअसल ये चिट्ठी काफ़ी दिनों से वायरल हो रही थी। देखते ही देखते ये चिट्ठी आम लोगों तक एक्सेस हो गया, आम लोगों तक पहुँच गया, जिसमें लिखा था, दरअसल उन्होंने कई अपनी शिकायतें दर्ज कराई थी, कई लोगों से रिपोर्ट करवाई थी, लेकिन फिर भी इस मामले को लेकर कोई भी अपडेट नहीं हो रहा था या कोई भी उन पर कार्रवाई नहीं हो रही थी। जिसके बाद वो थक हार कर पहले तो वो डिस्ट्रिक्ट जहाँ पे वर्किंग थी वहाँ पे वो शिकायत दर्ज करवाती है अपने अपर लेवल के अधिकारी तक कि मेरे साथ एक मेरे सीनियर जो जिला उस कोर्ट में जज है, वो मुझे रात के समय बुलाते हैं, मुझे टॉर्चर करते हैं, मेंटली हैरास करते हैं, लेकिन कोई भी इस पर कोई कार्रवाई नहीं की जाती, कोई सुनवाई नहीं होती। इसके साथ ही महिला जज ने आगे लिखा कि उनके सीनियर अधिकारी जो वहाँ पर मौजूद है वो उन्हें कई तरह की यौन उत्पीड़न का भी यौन उत्पीड़न करते हैं उनके साथ। कई बार उन्होंने रिपोर्ट कराया लेकिन कोई भी सुनने वाला वहाँ नहीं था। इसके बाद वो थक हार कर इलाहाबाद हाई कोर्ट में भी इसकी गुहार लगाती है, जांच की मांग करती है, लेकिन केस को रफा दफा कर दिया जाता है। जिसके बाद वो अब जो सुप्रीम कोर्ट है उस वहाँ उन्होंने एक लिखित शिकायत दर्ज कराई है, जिसमें उन्होंने कहा है कि उनके ही सीनियर जज ने उनके साथ बदतमीजी की है, उनके साथ गंदगी की है, दरिंदगी की है, जिसे वो चाह कर भी भुलाए नहीं भूल पा रही है, जिसकी शिकायत उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को दी है। यहाँ तक कि उन्होंने ये तक कह दिया कि अब उन्हें जीना, जीना नहीं है, उन्हें इच्छा मृत्यु दी जाए, जिसकी वजह से वो अब अपने मौत को गले लगाना चाहती है।
जी हाँ अश्विनी, आपको बता दें कि करीब ये मामला 13 दिसंबर को उस टाइम सामने आया था जब इस महिला जज ने सुप्रीम कोर्ट में एक जो अपनी शिकायत है वो दर्ज कराई थी। उसके बाद करीब आठ सेकंड के अंदर ही उनका मामला वहाँ से खारिज कर दिया गया और उन्हें बताया गया कि ये मामला इलाहाबाद हाई कोर्ट में जाँच की जा रही है, वहीं पर इस मामले का संज्ञान लिया जाएगा, इसमें सुप्रीम कोर्ट दखल नहीं दे सकता है।
इस आठ सेकंड के अंदर जो महिला की शिकायत है, जिस तरीके से उसको निपटाया गया, इससे जिला की जो महिला जज हैं वो इतनी आहत हुई कि उन्होंने डीवाई चंद्रचूड़ को, जो कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं, उनको चिट्ठी लिखी। लेकिन ये चिट्ठी उनके पास पहुंचती इससे पहले ही ये चिट्ठी सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल हुई। जब सोशल मीडिया पर ये चिट्ठी वायरल हुई तो ये चिट्ठी की खबर चंद्रचूड़ के पास भी पहुंची। तब उन्होंने इस मामले का स्वतः ही संज्ञान लिया और जो इलाहाबाद हाई कोर्ट के जो जज हैं, जो इलाहाबाद हाई कोर्ट के महासचिव अतुल एम कुरहेकर हैं, उनसे इलाहाबाद हाई कोर्ट से इस मामले की स्टेटस रिपोर्ट मांगी है उन्होंने। इसके बाद आपको बता दें कि ये महिला जज हैं जिन्होंने ये चिट्ठी लिखी है। इस चिट्ठी की एक एक शब्द जो है वो आपके आपके पैरों तले ज़मीन खिसका सकती है और किसी भी महिला को ये सोचने पे मजबूर कर सकती है कि वो वर्क प्लेस पे किस तरीके से अपने काम को अंजाम दे, क्योंकि जिस तरीके से इस महिला जज ने चिट्ठी में सारी बातों को लिखा है वो मैं आपको बताती हूँ कि जो महिला जज है उन्होंने चिट्ठी में बाकायदा लिखा है कि महिलाएं वर्क प्लेस पर यौन उत्पीड़न के लिए खुद को तैयार रखें, ये उनके साथ होगा और इसके साथ जीना सीख लें। ये महिला जज इस बात से इतनी आहत हुई कि उन्होंने इसके लिए बाकायदा इच्छा मृत्यु की भी डीवाई चंद्रचूड़ से मांग की कि उन्हें अपनी इच्छा से जान देने की उन्हें इजाज़त दी जाए। आपको बता दें कि इस महिला जज ने दो पेज की इस दौरान चिट्ठी लिखी है। इससे पहले भी उन्होंने आत्महत्या करने का प्रयास किया था, जिसके बारे में भी उन्होंने इस चिट्ठी में जिक्र किया है और डीवाई चंद्रचूड़ तक ये मामला पहुंचा है और उन्होंने खुद ही इस पर संज्ञान लिया है। इसके अलावा हम आपको बता दें कि जो ये महिला जज हैं, इन्होंने जिस जज पर आरोप लगाया है वो मामला है बाराबंकी का। महिला जज ने आरोप लगाया कि बाराबंकी में तैनाती के दौरान एक विशेष जिला न्यायाधीश और उनके सहयोगियों ने मेरा शारीरिक और मानसिक उत्पीड़न किया, जिससे वो काफ़ी आहत हो गई। वहाँ उनको कहीं पर भी न्याय नहीं मिला। वो महिला महिला जज का कहना है कि मुझे रात में जज से मिलने के लिए कहा गया। ये मामला मैं आपको बता दूं कि साल 2022 में इलाहाबाद हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश और प्रशासनिक न्यायाधीश यानी कि हाई कोर्ट के न्यायाधीश से शिकायत भी की गई, लेकिन आज तक इस मामले पर कोई भी कार्रवाई नहीं हुई। और लगभग आज एक साल होने को है, जिसके बाद ये मामला अब सुप्रीम कोर्ट पहुंच चुका है। अब देखना यह है कि सुप्रीम कोर्ट के जो जज हैं डीवाई चंद्रचूड़ इस मामले पर क्या कार्रवाई करते हैं, क्योंकि इससे पहले भी जितने भी मामले इस तरीके के सामने आए हैं वो काफ़ी जो पर्दे के पीछे से जिस तरीके से निपटाने की कोशिश की गई है और महिलाओं को ही यहाँ पर दबाने की कोशिश की गई है। लेकिन इस महिला जो जिला जज हैं इन्होंने पुख्ता तौर पर ये जो ये चिट्ठी वायरल की है और सोशल मीडिया पर जिस तरीके से ये चिट्ठी वायरल हुई है उससे कई लोगों ने भी महिला के साथ जो ये अन्याय हुआ है उस पर अपना रोष व्यक्त किया है। और महिला का भी कहना है कि महिलाएं अब अपने वर्क स्थल पर जहां पर वो काम करती हैं, यानी कि जहां पर वो नौकरी कर रही हैं, वहां पर अपने सहकर्मियों के साथ यौन उत्पीड़न के लिए तैयार रहें। अश्विनी, इस मामले पर और और आपके पास क्या ज़्यादा जानकारी है और हमारी ऑडियंस के साथ शेयर करें?
जैसे मैं आपको बता दूं कि अगर इनकी चिट्ठी आप तक हो ना हो, आप तक भी पहुंचेगी, जिसमें उन्होंने इतनी इमोशनल लाइनें लिखी थी, वो पढ़कर हम भी भावुक हो गए कि उन्होंने लिखा था कि मैं बहुत हॉबी, बहुत वो लेके आई थी इस जुडिशरी में, यानी कि न्याय दिलाने के लिए वो इस प्रोफेशन को चूज़ करती है। और वो आगे लिखती है कि मुझे नहीं पता था कि मैं खुद ही न्याय के लिए भीख मांगूंगी। सोचने वाली बात है कि इस लेवल की ऑफिसर महिला के साथ अगर ये सारी चीज़ें होती है तो आम लोगों तक न्याय कैसे पहुंचता होगा, ये सोचने वाली बात है। लेकिन आगे इनकी जो इन्होंने लेटर लिखा था वो आपको लाइनें मैं बताती हूँ, जिसमें उन्होंने लिखा था कि मैं बहुत उम्मीद लेके आई थी, लेकिन मुझे दर दर भटकना पड़ा। जब मुझे रात के समय बुलाया गया, एक कमरे में बुलाया गया, वो भी मेरे सीनियर जज थे जो मेरे साथ ही वहाँ पे वर्क प्लेस पे थे, वो मुझे रात के समय बुलाते हैं, मैंने इनकार किया कि नहीं जाऊंगी। इसके बाद उनको उस कार्य प्लेस पर, मतलब जहाँ वो वर्किंग थी वहाँ पे उनके साथ अवहेलना होने लगा, उनका उनके साथ अच्छा व्यवहार नहीं होता होता था, जिसकी वजह से उन्हें टारगेट बना लिया गया। हालांकि पुरुष प्रधान कंट्री है ये, ऐसा माना जाता है, लेकिन फिर भी उन्हें ऐसे समाज में ऐसे लोगों के बीच रहते हुए ये सारी चीज़ें झेलनी पड़ी, यातना झेलनी पड़ी, जिसमें उन्होंने एकदम इमोशनल होकर ये सारी नोट लिखी, जिसमें आगे वो कहती नज़र आती हैं कि कोई भी महिला हो, किसी भी वर्क प्लेस पे हो, उन्हें इसके साथ जीने जीना आना चाहिए। आपके साथ ये सारी चीज़ें हो सकती है, आपको इसके लिए मेंटली तैयार होना होगा। कभी एक समय था जब मैं आई थी लोगों को न्याय दिलाने के लिए, लेकिन आज वो समय है जब मुझे खुद न्याय नहीं मिल रहा, मैं दर दर भटक रही हूँ। मैं कई सीनियर ऑफिसर से बात की, लेकिन कोई भी मेरी मदद करने के लिए आगे नहीं आ रहा। और ये सच भी है कि अगर इतने सीनियर लेवल के ऑफिसर अगर इन्वॉल्व होते हैं, जज की बात किया जा रहा है यहाँ पे, तो डेफिनेटली उस महिला का साथ देने के लिए कोई नहीं आएगा। ऐसे में उस महिला के साथ क्या हुआ होगा, कैसे हुआ होगा, वो बखूबी वो जानती है। बीइंग ए विमेन हम लोग भी ये सारी चीज़ें, बहुत सी चीज़ें हम कैमरे पे बोल नहीं सकते, लेकिन चीज़ें होती है जो उस महिला को समझना या सोचना हमारे लिए बहुत मुमकिन है कि उनके साथ उस समय क्या बीता होगा।
अश्विनी, इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि ये जो उनके साथ ये जो मामला घटित हुआ था, ये करीब 2022 से पहले की ये बात है। वो इलाहाबाद हाई कोर्ट में भी अपनी शिकायत लेकर गई, वहाँ पर कार्रवाई जब नहीं हुई तो इससे पहले भी वो काफ़ी स्ट्रगल कर चुकी थी अपने आप को न्याय दिलाने के लिए।
नहीं हुई।
एक महिला जज होते हुए भी एक जज को ही न्याय नहीं मिल रहा था, तो फिर आम महिलाओं की बात क्या कर सकते हैं हम। इसके अलावा जब वो सबसे ज़्यादा जो आहत करने वाली बात है, जो जिससे वो आहत हुई हैं और उन्होंने अपने लिए मृत्यु की मांग की है, अपने लिए मौत मांगा है, किसी के लिए भी मौत मांगना बहुत बड़ी बात होती है। कहीं कहीं ना कहीं उनका दर्द इतना बढ़ चुका है कि उस दर्द को ख़त्म करने के लिए ये जो महिला जज हैं उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के जज से अपने लिए इच्छा मृत्यु की मांग की है। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये उसी सुप्रीम कोर्ट में इस मामले को रफा दफा किया गया है। महज आठ सेकंड के अंदर इसी बात से ये महिला जज काफ़ी दुखी हैं और काफ़ी आहत हैं, जिसके बाद इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के जो जज हैं यानी कि D Y Chandrachud Singh D Y Chandrachud से उन्होंने इच्छा मृत्यु की मांग की है। यानी कि सुप्रीम कोर्ट में जो मामला घटित हुआ वो जिससे वो आहत हुई हैं और उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के जज से ही अपने लिए इच्छा मृत्यु की मांग की है। आपको बता दें कि इच्छा मृत्यु की मांग आ, हमारे संविधान में है, कोई भी अपने लिए इच्छा मृत्यु की मांग कर सकता है, लेकिन ये उसके लिए है जो काफ़ी जैसे बीमार हैं, जो अब जिनकी बीमारी ख़त्म करने के लिए एक मौत ही उपाय है, जिसके बाद उन्हें कोर्ट के द्वारा ये इजाज़त दिया जाता है कि डॉक्टर्स जो हैं अब उनका इलाज करना बंद कर दें, जिसके बाद वो उनकी स्वतः ही मृत्यु हो जाएगी और उनका दर्द खत्म हो जाएगा। ऐसा हमारे संविधान में प्रोसीजर है। और ये जो लोग हैं जो जिन जिन्हें इच्छा मृत्यु का ये है तो वो इच्छा मृत्यु के मांग करते हैं, लेकिन उसके लिए आपको रीज़न देना पड़ेगा। तो आप आ, आप कुछ संविधान में कुछ ऐसे आर्टिकल्स हैं कि आप अपने लिए इच्छा मृत्यु की मांग कर सकते हैं। आपको बता दें कि इससे पहले प्रिया रमानी का केस भी काफ़ी लाइमलाइट में आया था और जो एमजे अकबर पर एमजे अकबर पर उन्होंने अपने यौन उत्पीड़न का आरोप लगाया था। तो मैं हम आपको बता दें कि यही वो सुप्रीम कोर्ट है जिसने एमजे अकबर को फटकार लगाई थी और उनसे कहा था कि सार्वजनिक मंच पर बैठा और बड़े पद पर बैठा एक व्यक्ति भी यौन शोषण कर सकता है और वो इन सब वारदातों को अंजाम दे सकता है। अब इसके बाद ये जो मामला सामने आया है इसमें एक महिला जज शामिल है और इसमें एक जिला जज शामिल है और ये मामला अब सुप्रीम कोर्ट पहुंच चुका है, जिसके बाद ये मामला अब अपने आप में ही काफ़ी गंभीर है कि एक महिला के साथ वर्क प्लेस पर जो कि एक जज हैं, जो कि एक आ, लोगों को इंसाफ देती हैं, उनके लिए फैसले लेती हैं, क्या सही है क्या गलत है, उनके साथ ही इस तरीके की वारदात को अंजाम दिया गया है, जिसके बाद वो दर बदर इंसाफ के लिए भटक रही हैं। इसके अलावा भी कई ऐसे मामले हैं जिसके बारे में आपको अश्विनी बताएंगी।
कुछ समय पहले आपको याद होगा कि मी टू कैंपेन चला था। मी टू कैंपेन के जरिए बहुत से ऐसी चीज़ें आई थी, बहुत से ऐसे लोग सामने आए थे जो अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर ये सारी चीज़ें साझा किए थे कि उनके साथ भी हो ना हो कभी, चाहे बचपन हो चाहे एडोलसेंस हो, कभी ना कभी उन्होंने भी यौन उत्पीड़न का सामना किया था। और ये यौन उत्पीड़न करने वाला कोई और नहीं, उनका दूर वाला नहीं होता, सगे संबंधी या नात रिश्तेदारी होते हैं जो अगल बगल की चीज, अगल बगल से ये सारी चीज़ें करते थे। इसके साथ ही आपको याद होगा कई हस्तियां भी आई थी, चाहे वो तनुश्री दत्ता का नाम ले ले, चाहे ऐसे प्रिया रमानी का इन्होंने नाम लिया। इसके पहले और भी ऐसे कई हस्तियां आई थी जिन्होंने बताया कि उनके साथ भी बचपन हो चाहे पहले की उम्र हो, उस समय ये सारी चीज़ें हुई थी। यानी मी टू कैंपेन सफल रहा था, जिसमें देश ही नहीं बल्कि विदेशों से भी लोग सामने आए थे, जिसमें कहा गया था कि उनके साथ भी ये सारी चीज़ें, चाहे सेक्सुअल हेरासमेंट हो चाहे मेंटली ट्रॉमा हो, ये सारी चीज़ें हुई थी। जिसमें हम अभी देखें, अगर ये बाराबंकी वाला न्यूज़ है जो जज के साथ चीज़ें हुई हैं, वो भी कहीं ना कहीं इसके दायरे में आता है, क्योंकि उनके साथ भी ये सारी चीज़ें हुई। और यहाँ तो कहानी अलग थी क्योंकि उन्होंने रिपोर्ट दर्ज कराई थी, शिकायत दर्ज कराई, लेकिन सुनने वाला कोई नहीं होता। वो अकेली महिला, अकेली जज इस लेवल तक फाइट की, लेकिन फिर भी उसे न्याय की दरकार थी जो उसे अभी तक नहीं मिली।